Hello friends, welcome back my YouTube channel. दोस्तों कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि जो हमारी थ्री वोल्ट की एलईडी होती हैं, इनको अलग अलग रेजिस्टेंस से अलग अलग Voltage पर कैसे रेगुलेट करें, यानी यानी कि कैसे जलाएं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं ये वीडियो। दोस्तों आपको पता ही है कि ये जो हमारी एलईडी होती हैं थ्री वोल्ट की होती हैं, ठीक है। तो इनको अलग अलग Voltage से कैसे हम ऑपरेट करेंगे, यानी कौन सा रेजिस्टेंस लगाएंगे कि जो हमारी एलईडी वो ख़राब ना हो और अच्छे से ग्लो हो, तो वो आप जानते हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे कम Voltage से। जैसे कि मान लीजिए आपको इसको आराम से किसी लिथियम आयरन बैटरी से ग्लो करना है, ठीक है। जैसे कि इस तरीके की बैटरी से ग्लो करना हो गया, तो आपको कौन सा रेजिस्टेंस यहाँ पर लगाना होगा, तो दोस्तों मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारी थ्री वोल्ट की एलईडी है, तो इसको हम ग्लो करने वाले हैं इस लिथियम आयरन बैटरी पर, ठीक है। इसका जो Voltage होता है फुल चार्जिंग पर फोर पॉइंट टू वोल्ट होता है। तो इससे हमारी एलईडी ग्लो करने के लिए हमें चाहिए होता है सौ ओम्स का रेजिस्टेंस, ठीक है, सौ ओम का रेजिस्टेंस। दोस्तों आपको रेजिस्टेंस चेक करना नहीं आता तो इसकी वीडियो हमने बना रखी है, आप जाकर हमारे चैनल पर विजिट कर कर इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो हमारा रेजिस्टेंस होता है इसके अंदर कोई भी पोलरिटी नहीं होती, यानी कोई भी प्लस माइनस नहीं होता। तो दोस्तों हम एलईडी के किसी भी टर्मिनल पर इस रेजिस्टेंस को लगा सकते हैं क्योंकि इसके अंदर कोई भी प्लस माइनस नहीं होता। लेकिन आपकी एलईडी में पॉजिटिव एंड नेगेटिव होता है। तो इधर वाला जो छोटा वाला लेग इसमें देख रहे हैं आप लोग फ्रेंड्स, वो हमारी नेगेटिव है, बड़ी वाली पॉजिटिव। तो हम किसी भी एक लेग पर इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं, फिर जलाते हैं इसे। फ्रेंड्स देख सकते हैं आप लोग ये एलईडी सोल्डरिंग हो चुकी है। ये हमने ले ली एक बैटरी जो कि फुल चार्ज है अभी। तो जो एलईडी का पॉजिटिव टर्मिनल है इस पर बैटरी का पॉजिटिव कनेक्ट कर देते हैं, ये लगा दिया हमने। और नेगेटिव वाले को फ्रेंड्स इस रेजिस्टेंस के साथ कनेक्ट करते हैं, देख सकते हैं आप लोग। तो जो हमारी एलईडी फ्रेंड्स बिल्कुल ग्लो कर रही है, देख सकते हैं, ब्राइटनेस फुल है, कोई भी इसके अंदर दिक्कत नहीं आ रही है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों लिथियम आयरन बैटरी से आपको चलाने के लिए यहाँ पर एक सौ ओम्स की रेजिस्टेंस का यूज करना होता है, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इससे ज़्यादा Voltage की। अब हमें इसको ग्लो करना है लगभग हमारे क्या नाम है फाइव वोल्ट से, ठीक है। फोर पॉइंट टू वोल्ट तो ये हो गया, फाइव वोल्ट से अगर ग्लो करना है तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर दो सौ ओम्स की रेजिस्टेंस यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब डायरेक्ट चलते हैं फ्रेंड्स बारह वोल्ट से ऊपर ऊपर के जो हमारे Voltage होते हैं, बारह वोल्ट से ऊपर हो गया, जैसे बीस वोल्ट हो गया लास्ट, तो वहाँ पर कौन सा रेजिस्टेंस हमें यूज़ करना होता है। तो फ्रेंड्स यदि बारह से ऊपर है, नाइन से, अगर दोस्तों आपका नौ वोल्ट से लेकर बीस वोल्ट के बीच में, तो आप लेंगे वहाँ पे वन के का रेजिस्टेंस। जैसे कि देख सकते हैं आप लोग फ्रेंड्स, ये हमारे पास एक वन के का रेजिस्टेंस है। तो किसी भी एक लेग पर सोल्डरिंग कर देते हैं, फिर आपको बारह वोल्ट से लगभग नाइन वोल्ट से बीस वोल्ट के बीच में आपको चेक करके दिखाते हैं, जलाकर दिखाते हैं। तो हमारा रेजिस्टेंस सोल्डरिंग हो चुका है। यदि फ्रेंड्स आप लोग किसी भी एलईडी का Indicator बना रहे हैं, ठीक है, और उसको यूज़ कर रहे हैं ऐसी किसी बैटरी के साथ, तो आप लोग वन के का रेजिस्टेंस भी यूज़ कर सकते हैं Indicator बनाने के लिए, क्योंकि Indicator फिर ज़्यादा पावर नहीं लेगा और आपकी जो एलईडी है वो थोड़ी सी ग्लो हो जाएगी। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मंदी ग्लो हो जाएगी दोस्तों, जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ हमारा सर्किट ऑन हो चुका है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग हमारे पावर सप्लाई है, इसको हमने बना रखा है सोल्डरिंग आयरन के लिए। इसमें हमने दो सेक्शन बना रखे हैं फ्रेंड्स, एक है एसी के लिए और एक है डीसी के लिए। तो अब दोस्तों हम डीसी वाले पर चेक करने वाले हैं, ठीक है।
दोस्तों हमारी मशीन है सोल्डरिंग आयरन के लिए, प्लस इसके अंदर पावर सप्लाई भी हमने बना रखी है। यदि आपको इसकी वीडियो भी देखनी है तो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। फ्रेंड्स तो इसे ऑन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स पावर सप्लाई को ऑन कर लेते हैं। देख सकते हैं हमारा ऑन हो चुका है। मैं आपको इसके पहले Voltage दिखा देता हूँ। तो मल्टीमीटर सेट कर लेना है बीस वोल्ट पर, और अभी आप लोग इसकी Voltage देख सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों अभी आप लोग Voltage, तो यहाँ जो Voltage आ रही है सत्रह वोल्ट करीब आ रही है, ठीक है, सत्रह अठारह वोल्ट हमें देखने को यहाँ पे मिल रही है। अब फ्रेंड्स इस एलईडी को इसके अंदर लगाते हैं। जो हमारा ऊपर वाला फ्रेंड्स ये जो है, ये जो पॉइंट है हमारा माइनस का है और अंदर जो है प्लस है, तो इसको कुछ इस तरीके से लगाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग ये जो हमारी एलईडी फुल ब्राइट हो रही है, ठीक है, ब्राइटनेस आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स। Voltage थोड़ा कम करके दिखाता हूँ मैं आपको। देख सकते हैं फ्रेंड्स अभी Voltage कम हो चुकी है। light पर आप लोग ध्यान से देखिएगा, धीरे धीरे light की रोशनी भी कम हो रही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपने देख लिया लगभग हमारी नौ से बीस वोल्ट के बीच में जो एलईडी वो वर्क कर रही थी, ठीक है, वन के के रेजिस्टेंस पे। अब चलते हैं दोस्तों इससे भी अपर Voltage पर, क्योंकि हमें ज़्यादातर जो यूज़ करना होता है फ्रेंड्स बारह वोल्ट के बीच, नाइन वोल्ट और फाइव वोल्ट, थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट, और उसके बाद सीधी एसी लाइन आ जाती है दो सौ बीस वोल्ट से लेकर ढाई सौ वोल्ट। तो अब दोस्तों बिजली से कैसे चलाएंगे उसको वो जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स किसी भी एलईडी को यदि बिजली से ग्लो करना है तो आपको एक रेजिस्टेंस लेनी होगी सौ के की, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छा खासा यूज़ करना है एलईडी का तो आपको सौ के का एक रेजिस्टेंस ले लेना है, जिससे ये जो एलईडी अच्छे से ग्लो हो। और फ्रेंड्स आपकी जो एलईडी है वो फ्लक्चुएट ना करे, ठीक है, क्योंकि जो एसी लाइन होती है तो वो अल्टरनेट होती है दोस्तों, अप डाउन होती रहती है, तो वो फ्लक्चुएशन उतना ना करे, उस वजह से आपको एक डायोड भी लेना होगा, ठीक है। ये डायोड है I N चार हज़ार सात, तो इसे कैसे कनेक्शन करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसे कि आपको पता है रेजिस्टेंस के अंदर कोई प्लस माइनस नहीं होता, लेकिन डायोड के अंदर प्लस माइनस होता है। रेजिस्टेंस को तो आप किसी भी लेग पर लगा सकते थे, लेकिन डायोड जो है उसको किसी एक लेग पर लगाना होगा, ठीक है, और वो भी पोलरिटी देखकर। तो डायोड में फ्रेंड्स सिल्वर वाली पट्टी होती है, ये हमारी होती है माइनस, ठीक है दोस्तों, और ये जो ब्लैक वाला साइड होता है ये हमारा होता है पॉजिटिव, ठीक है फ्रेंड्स।
इसकी
वीडियो बिल्कुल डिटेल में हमने बना रखी है, आप चाहे तो हमारे चैनल पर विजिट करके उसे देख सकते हैं। बाकी इधर का जो होता है पॉजिटिव होता है, इधर का होता है नेगेटिव। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी मर्जी है, यदि आप लोग पॉजिटिव पर लगाना चाहते हैं तो पॉजिटिव पर लगा दीजिए और नेगेटिव पर लगाना चाहते हैं तो नेगेटिव पर लगा दीजिए।
तो फ्रेंड्स
ये जो पॉजिटिव की टर्मिनल है, यदि आप लोग डायोड को पॉजिटिव साइड लगाना चाहते हैं तो जो सिल्वर वाला बैंड है ये आपको पॉजिटिव साइड लगानी होगी, ठीक है। यदि नेगेटिव साइड लगाना चाहते हैं तो इसको इस तरीके से लगाना होगा, देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से, तब जाके आपका एलईडी वर्क करेगा। तो हम किसी भी तरीके से दोस्तों मैं आपको दोनों तरीके से लगाकर दिखा देता हूँ, ठीक है।
ठीक है।
तो आप लोग देख सकते हैं कनेक्शन, ये जो डायोड का ब्लैक साइड है फ्रेंड्स, इसको हमने एलईडी के माइनस पे कनेक्ट कर दिया है। जैसे यहाँ पर फ्रेंड्स हमें माइनस आएगा एसी से, वो जो डायोड है फ्रेंड्स उसको आगे भेज देगा और जो हमारी एलईडी वो ग्लो करेगी। तो अब इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं।
तो दोस्तों इसको हमने लगा लिया सीरीज बोर्ड में। या अभी, अभी आपको फ्रेंड्स पीली वाली light ग्लो होती हुई दिखाई दे रही होगी। अब इसको डायरेक्ट लगाते हैं फ्रेंड्स अपने एलईडी में, लेकिन आपको फ्रेंड्स डाउट ना हो उस वजह से मैं आपको Voltage चेक करके दिखा देता हूँ। तो मल्टीमीटर सेट कर देते हैं फ्रेंड्स एसी 700 वोल्ट पर, ठीक है। एसी सेक्शन में फ्रेंड्स देखते रहना आप लोग, और अब डायरेक्ट चिमटी पर लगा देते हैं। तो दोस्तों आप लोग Voltage देख सकते हैं, यहाँ पर आ रहा है दो सौ छत्तीस सौ ऊपर ऊपर फ्रेंड्स आ रही है, ठीक है दोस्तों, छत्तीस सौ ऊपर ऊपर Voltage आ रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब एलईडी को टेस्ट करते हैं, उससे पहले फ्रेंड्स इसको एक बार निकाल लेते हैं हम, इसके ऊपर डायरेक्ट लगा देते हैं पहले एक बार। तो ये जो वायर है लग चुकी है, अब टेस्ट करते हैं इसे। तो फ्रेंड देख सकते हैं आप लोग ये जो हमारी एलईडी है वो ग्लो हो रही है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो हमारी एलईडी है उसको आप लोग देख सकते हैं हमारी ग्लो हो रही है। अब मैं आपको फ्रेंड डायोड को चेंज करके दिखाता हूँ। दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं जो डायोड को हमने चेंज कर दिया है, अब इसको हमने लगा दिया पॉजिटिव साइड में, ठीक है। अब इसको टेस्ट करते हैं फ्रेंड्स, लगा देते हैं इसको इसी लाइन में। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो हमारी एलईडी है वो फुल ग्लो हो रही है, ठीक है। फ्रेंड्स आप लोगों को इसके टर्मिनल पर बिल्कुल नहीं छूना, इसके अंदर करंट आ रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए मैं अभी दूर से ही दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो आपको दिखाई दे चुका है फ्रेंड्स, अब निकाल लेते हैं इसे। तो दोस्तों इसके अलावा आपको किसी अलग Voltage से एलईडी को ग्लो करना है तो आप लोग COMMENT कर सकते हैं। बाकी दोस्तों कैसी लगी आज की वीडियो, I hope ये वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो कर दे लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।